हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का एक पूरा वीडियो का सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हमें 15 से 20 टॉपिक्स पढ़ने हैं। Exam भी पास आ चुका है, तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। आज की इस वीडियो के अंदर में हम टॉपिक नंबर फर्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं। शॉर्ट वीडियो की मदद से समझेंगे कि क्या है आज का हमारा टॉपिक। आज के हम टॉपिक के अंदर में पढ़ेंगे औपनिवेशिक काल के दौरान में जो पूंजीपति वर्ग था उसका विकास किस प्रकार से हुआ। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, अक्सर Exam में पूछा भी जाता है, ठीक है। अब नॉर्मल समझते हैं। देखो, पूंजीपति वर्ग का विकास के बारे में बात करें, जो अमीर लोग थे वो कैसे आगे बढ़े, किस टाइम पीरियड में, औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में, जब हम गुलाम थे, ठीक है, जब हम ब्रिटेन के अंदर में रह रहे थे, जब ब्रिटिश भारत था, उस समय की हम टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। अब देखो, नॉर्मली दो चीज़ें होती हैं। अगर आप किसी उच्च पद पर बैठे हो, ठीक है, तो नॉर्मली जो आपका झुकाव होगा आपके लोगों के प्रति ज़्यादा होगा, ठीक है, चाहे आपकी कास्ट के हों, चाहे आपके गांव के हों, चाहे आपके घर के हों, ठीक है, जो इस तरह के लोग होंगे ना, जो आपसे जिनका डायरेक्टली संपर्क है, किसी तरह से वो जानते हैं आपको, किसी तरह से रिलेट करते हैं, तो उनके प्रति आपका झुकाव ज़्यादा होगा, उनके प्रति आपका उदारता, जो उदारता होती है वो ज़्यादा होगी, ठीक है। सिंपल सा ही हम लॉजिक देखते हैं इंडिया के अंदर में। तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा क्या होता है कि जब वो भारत के अंदर में आते हैं तो दो तरह के पूंजीपति वर्ग बढ़ जाते हैं। एक पूंजीपति वर्ग कौन सा, जो भारत के थे, ठीक है, जो भारत के लोग थे। दूसरा पूंजीपति वर्ग कौन सा थे, जो बाहर से आए थे, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के थे, ठीक है, वो वाले हो जाते हैं। तो इस तरह से दो पूंजीपति वर्ग हो जाते हैं। भारत वाले पूंजीपति वर्गों के पास ज़्यादा प्रभुत्व नहीं था, ज़्यादा आज़ादी नहीं थी, चीज़ें लिमिटेड हुआ करती थी, उनके पास ज़्यादा रिसोर्स भी नहीं थे। पर जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के थे उनके पास प्रभुत्व था ज़्यादा, ठीक है, उनके पास सुविधाएं ज़्यादा थी और वो अपने रिसोर्स का ज़्यादा यूज़ कर सकते थे, ठीक है। किस तरह से वो हम देखते हैं। देखो, नॉर्मली अगर मैं बात करूँ कि विकास दर किस प्रकार का रहा, दोनों ने आगे किस तरह से बढ़े, तो जो ब्रिटिश अधिकार, जो ब्रिटिश लोग थे उनका जो विकास दर रहा पूंजीपति वर्ग का, वो बहुत तेज़ रहा, ठीक है, तेज़ रहा और ना निरंतर रहा। निरंतर मतलब क्या, ये नहीं कि रुक गया, ठीक है, वो चलता रहा, वो एक जगह चल रुका नहीं, चलता रहा, चलता रहा, आगे बढ़ता रहा। निरंतर विकास का दर हमें देखने के लिए मिलता है ब्रिटिश वालों के अंदर में। पर भारत के अंदर में वो तेज नहीं था, बहुत ज़्यादा धीमा रफ्तार से वो आगे बढ़ रहा था। स्वदेशी वर्ग का जो था ना, बहुत धीमा रफ्तार था, और धीमा के साथ साथ क्या था, वो निरंतर आगे नहीं बढ़ रहा था, कभी आगे बढ़ा, कभी रुक गया, कभी वो एकदम स्टॉप हो गया, तो इस तरह से चीज़ें चल रही थी, ठीक है। पहली चीज़ ये देखने के लिए मिलता है। तो ऐसा क्यों होता था, रीज़न क्यों होता था, तो इसका रीज़न कई सारे हैं। रीज़न कैसे क्या होता था कि सबसे बड़ा रीज़न के तौर पर देखा जाता था भारतीय अर्थव्यवस्था पर जो इकोनॉमी सिस्टम थी पूरी इंडिया की, ठीक है, उसके ऊपर में ब्रिटिश अधिकारियों का कब्जा था। अब ब्रिटिश अधिकारियों का कब्जा है, ब्रिटिश लोगों का कब्जा है, तो वो अपने हिसाब से उसको रेगुलेट करते थे। वो एक स्वतंत्र विचारधारा से नहीं चलते थे कि यार सब दो एक ही अर्थव्यवस्था के अंदर में दो लोग हैं तो दोनों के ऊपर हमें वर्क करना चाहिए, वो उस तरह से नहीं चलते थे। वो अपने लोगों के प्रति झुकाव ज़्यादा था, उदारता ज़्यादा थी, तो उसके कारण से वो अपने लोगों को सपोर्ट करते थे। ये चीज़ें चलती थी, ठीक है। इसके अंदर में हम बात करें कि क्या क्या चीज़ें थी, कौन कौन सी चीज़ें थी जिसके कारण से बाधक बनी, ठीक है, वो पूंजीपति वर्ग के विकास के अंदर में, तो सबसे बड़ा चीज़ मिलता है यहाँ पे पूंजी का हस्तांतरण, ठीक है। पूंजी का हस्तांतरण मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो ब्रिटिश जो लोग थे उनके पास ना एक रिसोर्स था, साधन था पैसे का, ठीक है, वो अलग अलग बैंकों से ले सकते थे, अलग अलग बैंकों की उपलब्धता थी, ठीक है, और उनको सरकार से भी लोन या जो भी चीज़ें होती थी ना वो जल्दी मिल जाता था, क्योंकि एक तो खुद वो सरकार को जानते, वो भी ब्रिटिश, वो भी ब्रिटिश, तो उसके कारण से ये पूंजी की उपलब्धता हस्तांतरण जो है वो उनके लिए ज़्यादा था, पर हमारे लिए उतना नहीं था। सकारात्मक कार्रवाई का अभाव, ठीक है, अगर मान लो कोई घटना घटी, ठीक है, तो उस घटना का सकारात्मक कार्रवाई का अभाव होता था भारतीयों के प्रति, ठीक है। भारत के लोगों ने अगर मान लो कोई शिकायत किया कि यार यहाँ पे गलत हो रहा है चीज़ें, आप इसके ऊपर एक्शन लीजिए, पर वो वहाँ पे सकारात्मक कार्रवाई हमें देखने के लिए नहीं मिलता था, पर ब्रिटिश अधिकारियों के साथ मिलता था, ठीक है, उनके ऊपर नज़रअंदाज किया जाता था। सकारात्मक कार्रवाई किस प्रकार का, अगर मान लो कोई बिजनेस चल रहा है या कुछ चल रहा है, उसके ऊपर में देखने के लिए मिलता है कि वो गड़बड़ कर रहे हैं कुछ यहाँ पर, ठीक है, सरकार के खिलाफ है, तो ब्रिटिश अधिकारियों को जब बोला जाता था तो वो उसके ऊपर एक्शन नहीं लेते थे, ठीक है। तो ये भी एक कारण बनता है सकारात्मक कार्रवाई का अभाव, जिसके कारण से औपनिवेशिक वर्ग का विकास बहुत धीमा रहा, भारतीय औपनिवेशिक वर्ग का स्पेशली। उसके बाद भी वो आगे बढ़ते हैं, आगे चैलेंज करते हैं, आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। भेदभावपूर्ण हस्तक्षेप, जैसे अब मान लो एक यहाँ पे आ गया टॉपिक भेदभावपूर्ण हस्तक्षेप, इसका क्या रीजन था, तो अंग्रेजी सरकार द्वारा मान लो कोई टेंडर निकाला गया, सपोज करो फॉर एग्जांपल टेंडर निकाला गया, टेंडर के अंदर में दोनों कंपनियां आती हैं, दोनों एक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की भी और भारत की भी आती है। तो जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसके प्रति उदारता बरती जाती है, जबकि भारत वाली कंपनी के प्रति उदारता नहीं बरती जाती है। तो भेदभावपूर्ण रवैया होता था, कोई टॉपिक हुआ, कुछ भी चीज़ हुआ ना, तो उसके ऊपर में भेदभाव रहता था। अगर कोई सैंक्शन लगाना है, ठीक है, कोई पाबंदी लगानी है, तो भारतीय कंपनी पे ज़्यादा लगता था, उनको आगे बढ़ने नहीं दिया जाता था। एक तो रीज़न ये भी होता था कि यार अगर ये आगे बढ़ जाएंगे तो हमें ही कंट्रोल करेंगे, ठीक है, हमसे तेज चलेंगे, हमसे आगे विकसित हो जाएंगे, तो ये भी एक कारण रहता है। यहाँ पे जो पूंजी का हस्तांतरण वाला टॉपिक है, इसके अंदर में एक पॉइंट और ऐड हो सकता है, मुझे याद आ रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ वो भी। पूंजी का हस्तांतरण मतलब क्या होता है, हस्तांतरण मतलब एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर होना भी कहलाता है, ठीक है। तो जैसे ये इस समय का दौर ऐसा दौर था जब ब्रिटिश अधिकारी क्या कर रहे थे, धन की निकासी कर रहे थे, ठीक है, क्या कर रहे थे, धन की निकासी कर रहे थे। निकासी मतलब क्या होता है कि पैसे को निकाल कर एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, ठीक है, धन की निकासी। तो यहाँ पे धन की निकासी क्यों करी जा रही थी, भारत से ब्रिटेन पैसे क्यों ले जाए जा रहे थे, तो ब्रिटेन के अंदर में ज़रूरत था चीज़ों की, ठीक है, तो उसके हिसाब से उस ज़रूरत को पूरा करने के लिए धन की निकासी कर की जाती थी, जिसके कारण से भारत के लोगों के पास भारत का धन नहीं बचता था, उनके ऊपर टैक्स का बोझ पड़ जाता था, ठीक है, उनको और टैक्स देना पड़ता था, क्योंकि ब्रिटेन उस पैसे को लेकर, सोना चांदी जो भी पैसा होता था उसको लेकर ब्रिटेन चला जाता था, ठीक है। रीज़न क्या होता था कि जैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा है या फिर कोई और युद्ध में शामिल है ब्रिटेन, तो वहाँ पर उसकी हेल्प के लिए जो पैसे की कमी होती थी, सेना की उपलब्धि की कमी होती थी, हथियारों की कमी होती थी, उन सब चीज़ों को पूर्ति करने के लिए ये कदम ब्रिटेन द्वारा उठाया जाता था।
ठीक है, समझ में आता है। एक यहाँ पे पॉइंट और आता है, वित्तीय संस्थाओं का अभाव। जैसे वित्तीय संस्थाएं क्या होता है, बैंक वैंक जो भी थे तो उसका अभाव देखने के लिए मिल जाता है, क्योंकि वो अंग्रेजों के पास तो थे, यूरोपीय बैंक हो गया, अलग अलग तरह के बैंकों का निर्माण किया गया था जो ब्रिटेन में भी थे, तो वहाँ से उनको सपोर्ट मिलता था, उसके हिसाब से वो आगे बढ़ते थे। पर जो भारतीय लोग थे उनके पास बैंकों की संख्या नहीं थी, बैंकों लिमिटेड थे, या फिर वो क्या करते थे, जो महाजन हुआ करते थे उनसे वो पैसे लेते थे, तो वो उनके लिए नुकसानदेह हुआ करता था। तो यहाँ पे वित्तीय संस्थाओं का अभाव भी एक कारण बनता है, जिसके कारण से पूंजीपति वर्ग का, जो भारतीय पूंजीपति वर्ग था स्पेशली, उनका जो रफ्तार था वो बहुत धीमा रहता है। ठीक है, यहाँ पे एक और आ जाता है पूंजी के स्रोत। जो पैसे के स्रोत हुआ करते थे लिमिटेड थे, रिसोर्स बहुत लिमिटेड थे पूंजी के स्रोत के लिए। अब ब्रिटेन के अधिकारी थे तो उनके पास अलग अलग तरह के रिसोर्स होते थे, गवर्नमेंट से ले सकते हैं, बैंक से ले सकते हैं, ये कर सकते हैं, हो सकते हैं। पर भारतीयों के पास बहुत लिमिटेड रिसोर्स था पूंजी का, जिसके कारण से भी ये दिक्कत आता है। कारोबार, अगला एक और आ जाता है वो पॉइंट यहाँ पे, कारोबारी ढांचा और प्रबंधन। अगर मान लो कोई बिजनेस स्टार्ट भी किया तो उसका किस प्रकार से प्रबंधन करना है, किस प्रकार से कारोबार का स्टार्ट करना है, ठीक है, उसके ऊपर में बहुत सारे रूल रेगुलेशन टैक्स को डाला जाता था, जिसके कारण से भारतीय लोगों के ऊपर में बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता था और वो आगे नहीं बढ़ पाते थे। तो ये भी एक रीज़न रहता है। ठीक है दोस्तों, ये वाला टॉपिक तो इसी प्रकार का है जहाँ पे आप ये पूरा बता सकते हो कि किस प्रकार से पूंजीपति वर्ग का विकास हुआ। यहाँ पे नॉर्मली हमने भारत का नज़रिया बताया है कंपेयर करते हुए ब्रिटेन के लोगों से। ठीक है, जो ब्रिटेन भारत में रह रहे थे, ब्रिटिश जो लोग रहते थे भारत के अंदर में, वो पूंजीपति वर्ग के बारे में हम बात कर रहे हैं। ठीक है, टॉपिक इंपॉर्टेंट है और ये जितने भी टॉपिक्स मैं आपको पंद्रह से बीस टॉपिक करवाने वाला हूँ, ठीक है, मैं कोशिश करूँगा जितनी जल्दी जल्दी आपका करवा दूँ। तो ये बीस टॉपिक के अंदर में आप ये मान के चल सकते हो लास्ट दस ईयर के क्वेश्चन पेपर में से छांटा गया है, उसको करवा रहा हूँ। और एक ही वीडियो में उन सभी को करवाने का नहीं रीज़न ये है कि वीडियो बड़ी हो जाती है, कई बार आप देख नहीं पाते हो, समझ नहीं पाते हो और टाइम नहीं दे पाते हैं उस क्वेश्चन पे, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा होता है एक ही वीडियो को बनाने में। इसके कारण से छोटी छोटी वीडियोस में मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। ठीक है, अगर कोई सजेशन हो आपकी तरफ से मेरे लिए तो आप सजेस्ट कर सकते हो, मैं रिस्पॉन्स आपके सजेशन का दूंगा। ठीक है, जो भी सजेशन होगा आई विल एक्सेप्ट. अगर आप बोलोगे कि एक ही वीडियो में पंद्रह टॉपिक डालो तो पंद्रह टॉपिक एक वीडियो में, नहीं तो अलग अलग टॉपिक्स इस तरह से मैं आपके लिए बना दूंगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.